आज यहाँ पर हम बहुत ही ख़ास प्रोटीन रिच हेल्दी स्नैक बनाएंगे। तो आज यहाँ पर हम बनाने जा रहे हैं हरा भरा कबाब, जिसे आप घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले एक बड़े से बर्तन में यहाँ पर पानी को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। जब अच्छे से बॉईल हो जाएगा तब यहाँ पर हम डालेंगे पालक। पालक को हमें बॉईल नहीं करना है, इसे ब्लांच करना है और डालकर तुरंत ही इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मेरा पालक ब्लांच हो चुका है और अब हम इसे निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने ली है मटर। तो मटर आप फ्रेश या फ्रोज़न कोई भी यूज़ कर सकते हैं और उसको भी हमें सिर्फ ब्लांच करना है, यानी कि एकदम गर्म पानी में उसको डालना है और दो मिनट बाद निकाल लेना है। तो यहाँ मैंने एक कप ली है मटर, यहाँ ढाई सौ ग्राम मैंने पालक लिया था। तो इस मटर को भी हम देखिए इस तरीके से डालकर दो मिनट के लिए छोड़ेंगे और अब इसे निकाल लेंगे। और अब हम एक जार में इन सारी चीज़ों को डाल लेंगे। तो मैंने पालक को पहले से ही डाल रखा है, यहाँ पर मैंने मटर को भी ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं डालूंगी हरा धनिया, साथ ही पुदीने की पत्तियाँ भी ऐड कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ दो से तीन हरी मिर्च मैंने बारीक काट के रखी हुई थी और आप ऐसे ही तोड़ के डाल दें। और यहाँ पर लिया है मैंने अदरक लहसुन ग्रेट किया हुआ, अदरक लहसुन का आप पेस्ट भी ले सकते हैं। तो यहाँ एक टेबलस्पून पेस्ट ऐड कर दें और इसको अब हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर हमारा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब इसे हम एक बड़े से बोल में निकाल लेंगे और बाकी की चीज़ें भी इसमें हमें ऐड करनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अच्छा सा पेस्ट बन गया है। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे इसमें आलू। तो यहाँ पर मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को अच्छे से मैश कर लेना है। paneer लिया है यहाँ पर मैंने ग्रेट किया हुआ। उसके बाद यहाँ पर लेंगे हम रोस्टेड बेसन। तो यहाँ पे बेसन को हल्का सा पहले भून लें और फिर ऐड कर दें। एक चम्मच garam masala, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर चाट मसाला डालेंगे। और फिर डालेंगे यहाँ पर नमक स्वादानुसार। इसके बाद सारा अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। तो यहाँ आप हाथ से या चम्मच की मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम थोड़ा सा घी लेकर अपने हाथ पर लगा लेंगे, जिससे कि ये चिपकेगा नहीं। तो आप चम्मच से थोड़ा सा अपने हाथ पर रखें और इसको हम गोल शेप देंगे, यानी कि बस पेड़े की तरह आपको राउंड राउंड बना लेना है। देखिए इस तरीके से। तो उसके बाद यहाँ पर हम लेंगे थोड़े से काजू के टुकड़े और ऊपर लगा देंगे एक काजू का टुकड़ा और बस हमारा ये कबाब तैयार हो गया है। अब हमें इसको बस थोड़ा सा सेकना है। तो इसी तरीके से आपको सारे कबाब तैयार करने हैं। तो देखिए कितना आसान है इसकी रेसिपी और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होते हैं और साथ ही में हेल्दी भी होते हैं। तो अब आप घर पर ही ये रेस्टोरेंट स्टाइल कबाब आप घर पर बना सकते हैं और इसको बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। तो आप इसे सॉस या चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर हम गैस पे पैन गरम कर लेते हैं। पैन गरम हो गया है तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। यहाँ पर आप कबाब को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हम इन्हें सिर्फ shallow frying करेंगे। तो यहाँ पर हमें कम ऑयल में ही इनको अच्छे से सेकना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर ये पैन गरम हो गया है और अब हम इसको धीरे-धीरे कबाब पैन में डाल देंगे और इसे हम लो मीडियम फ्लेम पर इसको सिकने देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे कबाब इसमें प्लेस कर दिए हैं और जब एक तरफ से थोड़ा सा ये गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो हम इसे दूसरी तरफ पलट देंगे। ऊपर से हल्का सा ऑयल लगा देंगे ब्रश की मदद से। तो ये बहुत ही कम ऑयल में मैंने इनको बनाया है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपको अब पलट देना है। तो यहाँ पर मैं इसको दूसरी तरफ पलट दूँगी और इनको भी हम थोड़ी देर के लिए इसी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने देंगे, यानी कि सिकने देंगे थोड़ी देर। तो यहाँ पर देखिए ये कबाब एकदम सिक कर तैयार हो गए हैं। यहाँ पर हमारे ये हेल्दी हरा भरा कबाब बनकर तैयार हो गए हैं और अब हम इसे सर्व करेंगे। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आपको कोई और रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं।